हलो दोस्तों, अगर आप भी बहुत साथा कन्फ्यूज़ नहीं कि सुजुकी एक्सेस 125 के राइडर कनेक्ट एडिशन में कौन से ऐसे फीचर से जो आपके लिए सबसे ज़्यादा फाइदे मत हैं, तो ये विडियो आपके लिए है राइडर कनेक्ट एडिशन में स्पेशल फिचिस के दौर पे आपको मिल जाता है नाबर वन, मिस्ट कॉल अलर्ट और कॉलर राइडी मतलब बिना अपने फोन को टच किये, सिर्फ ब्लुटुथ एनेबल डिजिटल कंसोल मीटर के जरीए आपको पता चल जाएगी आपके सारे फोन कॉल्स और मिस्ट कॉल्स के बारे में नाबर तू, स्पिट एक स्गरीन अलर्ट आप में से जिनको भी मेरी तरह स्पीड लिमिट क्रोस करने की बरी आदित है उनके लिए शांदार है ये फीचर सिजुकी राइड कनेक्ट अप के थ्रो आप अपने लिए एक स्पीड लिमिट सेक करने की फिर जब ही आप उस्पीड लिमिट को क्रोस करेंगे देन आपकी आक्सेस आपको अलर्ट कर देगी नाबर त्री, कॉल, समस और वाटसप अलर्ट LCD और LED blinking इस notification डिस्प्ले से आपको मिल जाएंगी सारी डिटेल्स नाबर फो, फोन बैटरी लेवल दिसके आपकी बैटरी कितनी पुरसंट बचेगे ये भी आप पता लगा सकते है बस इसके स्क्रीन से नाबर फाइड, टर्न बाइटर और नविकेशन ये सबसे शांदार फीचर से Access 125 सीरीज की जिसके थूँ आप अपने आने वाले डेस्टिनेशन के सारे रोड मैप्स अपने स्क्रीन में ही देख सकते हैं कोई extra phone या फिर Google connectivity की जरूदी ने बढ़ीगी नाबर 6, ETA अपडेट्स ETA मतलब estimated time of arrival यानि कि आपके मनसल पहुचने में कितनी approximately time लगेगा वो भी आप देख सकते हैं इसके थूँ इसलिए शायद कहते हैं कि Suzuki Access कम पीता है और सीधा मनसल तक लेके जाता है खैचोड़े, खृपया ध्यान दे दो चीज़ों के बारे में नमबर वन ये है कि Suzuki Ride Connect एप सिर्फ Android में अभी तब अविलेबल है आने वाले टाइम पे शायद कमपनी इसमें काम करें और iOS में भी ये अविलेबल हो जाए नमबर टू, Bluetooth एनेबल डिजिटल कंसोल सिर्फ Rider Connect एडिशन में है आपको मिलता है, Standard या फिस Special Edition में ये नहीं मिलता है So, Thank You दोस्तों, आज के लिए यही तक तो आप लोग मुझे बताएं कि Access के इन सारे Features में से आपके लिए काईदिमन सबसे जादा कौन सी है मुझे नीचे कैमर ने बताएं, Thank You, Take Care